नमस्कार आप देख रहे हैं HVN News चंदर राशी अधारित नाम पुकार अनुसार आज क्या कहता है आपका राशी फल देखिए मेश राशी कारी स्कल पर आ रही समस्या के निदाल के लिए वहाँ पर वास्तु अनुरूप परिवर्तन करे तुरंत लाब होगा हवाई यात्रा के योग बन रहे हैं पारमार्थिक कारियों में शामिल होंगे वरिशब राशी एक समय पर एक ही काम करें भेतर उन्नत्ती के लिए अपने वहबार और कारे प्रणाली में बदलाव लाए अधिकारी वर्ग प्रवावित होगा विदोत उपकारण खरिच सकते हैं मिथुन राशी ग्रहा अनुकुल है आज के दिन आपके कारें में गती आएगी जिससे मन प्रसन रहेगा प्रेम प्रसंगों में सफलता मिले की संभावना के बीच पारिवारिक सहयोग मिलेगा समय रहते जरूरी कार्या पूरे कर ले करकराशी पारिवारिक आयजोन से दूरिया मिट सकती है ध्यान रहे आपकी सफलता के पिछे आपके परिश्रम के साथ कई लोगों की दूआ भी है लेकिन स्वास्त पर धन खर्च होने के साथ ही आज शत्रू वर्क सकरिय रहेगा सिंग राशी तेल वैपारी आज ज्यादम मुनाफा कमा सकेंगे विदेश जाने के योग होने के साथ ही आज नया वैपार शुरू हो सकता है लेकिन कानूनी अर्चनों की संभावना के बीच किसी बात से बेचेन रहेंगे कन्या राशी कई दिनों से अटके मसले आज सुलज सकते है किसी प्रभावकारी वैक्ती से मुलाकात हो सकती है लेकिन ध्यान रहे समे रहते अपनी गलतिया सुधार कर ले तुला राशी आज आप एक वाक्य चात्तुरे से कारे बन जाएंगे चिंता त्याकते हुए व्यर्थ सोचना बंद करे जो होगा अच्छा होगा उपहार मिलने की संभावना के साथ ही लोगों से संपर्क बढ़ेगा वाहन सुक संभाव है लेकिन परोसियों से आज विवात की संभावना के बीच स्वास्त में सुधार के लिए डॉक्टर बदलना पड़ सकता है धनु राशी कारे स्थल पर खुष्णुमा माहौल की संभावना के बीच आज धन प्राप्ति के योग है रंगमंच से जुड़े जातकों के मान में वृद्धी होगी वही परिवार में आई समस्या का निदान होगा लेकिन समस्या की अस्तिर्था से परिशान रहेंगे मकर राशी आज खान पान पर पुन्ड नियंत्रन रखे अकिसमात आयखर्च से बजट प्रहावित होगा आज भी कारे पूरे नहीं हो पाने की संभावना के बीच किसी से अकारण विवाद हो सकता है किसी अंजान पर भरोसा ना करे कुम्भ राशी वैपारिक उन्नति के अवसर की संभावना के बेच कारियों में आ रही परिशानी से सहज ही निकल जाएंगे बरतन वैपारियों के लिए समय उप्यूक्त है परपकारी बने मीन राशी धैरे रखे जल्दबाजी में नुकसान हो सकता है कानूनी कारियों में उलहजे सकते है मामली बात पर विवास संभव है भाई बहनों के साथ समय वैतित होगा एक तका राश चलेगा हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा मुश्किल इस राह में मुस्कान नहीं छोड़ूंगी उचाई की चाह में स्वाभिमान नहीं छोड़ूंगी महुआ विधान सभा शेत्र के दोनों प्रखंड के अल्तरगत विभिन पंचायतों में पिछले तीन सालों से मेडिकल केम्प लगा कर लोगों की सेवा मित्तत पर कोरोना जैसे महामारी को आई हुए पाच महिने हो गए जब शहर के सारे डॉक्टर और हॉस्पिटल बंध है लेकिन इन्होंने इस सेंकट के घड़ी में भी लोगों की सेवा मिल लगे हुए है अपने अस्पताल के मात्यम से पिछले पाच महिनों से कोरोना वाइरस जैसे खतरनाग बिमारी से बचने के लिए लोगों के बीच साबुन, मास्क का वित्रन और लोगों के बीच घुम घुम कर इस बिमारी के खिलाब सजग रहने की सला दी महुआ विधान सभा शेत्र में मेडिकल कैप के दोरान फ्री दवा का वित्रन क्यों करी विचार ठीक तो है नितिश कुमार डॉक्टर आस्मा परवीन प्रदेश महासचीव जदियू बिहार श्वयभावी विधायक प्रत्याशी महुआ विधान सभा 126 संस्थान मिशा क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड जोहरी बाजार हाजिपूर वैशाली